नमस्कार देशवासियों, आज मैं आपको ऐसे सुनामधन्य व्यक्तित्व से परिचय कराने जा रहा हूँ या उनके बारे में आपको कुछ बताना चाहूँगा। उनका नाम है डॉक्टर बैजनाथ प्रसाद आयुर्वेदाचार्य। डॉक्टर बैजनाथ प्रसाद जी ये आरएसएस एवं जनसंघ के संस्थापक सदस्य रहे हैं। समग्र सेवा संस्थान द्वारा संचालित एवं विद्या भारती द्वारा निर्देशित सरस्वती विद्या मंदिर इंटर कॉलेज के संस्थापक एवं मिनी पार्लियामेंट में नेता प्रतिपक्ष रहे। 1980 में भारतीय जनता पार्टी से की तरफ से ये विधानसभा क्षेत्र चिरई गांव जो उत्तर प्रदेश में आता है, वहाँ से ये विधानसभा का चुनाव लड़े और तीसरी तीसरे स्थान पर थे। अनेकों बार ये जेल गए। ये पहली बार जब जेल गए उस समय जब संघ पर प्रतिबंध लगा। दूसरी बार ये जेल गए जब देश में इमरजेंसी लगा। तीसरी बार ये जेल राम मंदिर आंदोलन के लिए गए। ऐसे व्यक्तित्व के पास मैं आपको ले आया हूँ और उनसे मेरा कुछ सवाल है वो आपसे मैं करूँगा और मैं सीधे ले चलता हूँ उनको, उनके पास आपको। जी प्रणाम सर।
प्रणाम प्रणाम।
मैं आज आपके पास आया हुआ हूँ ये जान करके कि आप पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी के बहुत खास थे। बनारस में उनके मित्र श्रेणी में नाम आपका आता है। उन दिनों के आप व्यक्तित्व हैं, पंचानवे साल की उम्र से ऊपर हैं और आज आपसे जो देश में चर्चा है, जो देश में चिंता है, उस पर मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि भारतीय जनता पार्टी 2014 से लेकर के और 2024 तक सरकार में थी और 2024 के लोकसभा के चुनाव में इसका इतना इस स्तर का पराजय क्यों हुआ? जो भारतीय जनता पार्टी बहुमत से हमेशा ज़्यादा 14 में थी और 2019 में भी थी, लेकिन 2024 में ये ग्राफ इतना कम कैसे हो गया? जी, इस पर मैं जानना चाहूँगा।
आदरणीय जगन्नाथ जी, मैं अत्यंत साधारण कार्यकर्ता हूँ। यह सही है कि मेरी आयु पंचानवे वर्ष हो गई है, परंतु मैं कोई बहुत बड़ा अधिकारी नहीं था, इसलिए मैं जो कहूँगा यह केवल अपनी समझ के अनुसार ही कहूँगा। जो अभी चुनाव हुआ है उसमें मेरी पार्टी ने एक नारा दिया था, 400 पार, परंतु हम लोग जनता के सामने यह नहीं रख सके कि 400 पार का मांग हम क्यों कर रहे हैं, बल्कि विपक्ष इसको इस रूप में लिया कि मैं संविधान बदलना चाहता हूं, और इसमें मेरी पार्टी के कुछ नेताओं ने भी इस बात को जनता के सामने रखा। जनता में विशेषकर कमजोर वर्ग के लोगों में यह बात घर कर गई कि हम लोग संविधान को बदलना चाहते हैं। इसका बहुत बुरा असर हुआ। एक दूसरी बात, कहीं न कहीं हमसे यह चूक हुई कि स्थानीय कार्यकर्ताओं को, समर्पित कार्यकर्ताओं को, पुराने कार्यकर्ताओं को हम वह महत्व नहीं दिए जो बाहर से बुलाकर कार्यकर्ताओं को दिए थे। अगर मैं अपने स्थानीय कार्यकर्ताओं का ज़्यादा ध्यान दिया होता, ज़्यादा उन्हें काम में लगाया होता, तो मुझे विश्वास है कि हमारे वोट का प्रतिशत निश्चित बढ़ता। कुछ कमियां हमको लगी कि हमारा जो संगठन है वह अत्यंत गौण हो गया है। हमारे जो जनप्रतिनिधि हैं वही सब कुछ है। और उदाहरण के रूप में मैं आपको बताऊं, आदरणीय नरेंद्र मोदी जी का यह क्षेत्र था और उनके क्षेत्र में काम हो, जनता की सुनवाई हो, इसलिए यहाँ पीएमओ ऑफिस खोला गया था। परंतु उस पीएमओ ऑफिस में जिस व्यवस्था के साथ काम होना चाहिए वो नहीं हो रहा था। ये मेरे जैसे पुराने ही कार्यकर्ता नहीं, बहुत से कार्यकर्ताओं ने शिकायत की। उदाहरण के रूप में मैं बताना चाहता हूँ कि जो हम विद्यालय चलाते हैं, उस विद्यालय के कर्मचारियों का, आचार्यों का, दाई चपरासी का पीएफ काटते हैं और वह पीएफ जो है पीएफ ऑफिस में जमा होता है। बीच में पीएफ ऑफिस के लोगों की ही गड़बड़ी की वजह से विवाद खड़ा हुआ और हमारे कई कर्मचारियों का पीएफ वेतन का पैसा जो पीएफ ऑफिस ने विद्यालय के फंड से पाँच लाख रुपया खींच लिया था, वह उनके खाते में नहीं डाला। सन 2009, 2010, 2011, 2012 इतने दिनों का पैसा वो पीएफ कार्यालय में है, वह कर्मचारियों के खाते में नहीं गया। इस संबंध में मैंने श्रम मंत्री को, अनेक पीएफ के अधिकारियों को, अपने संगठन के अधिकारियों को, यहाँ तक कि पीएमओ कार्यालय को भी लिखा। बाद में उन्हें मैंने रिमाइंडर भी दिया, स्मृति पत्र दिया, परंतु उस पर कोई कार्रवाई नहीं हो सकी। माननीय प्रधानमंत्री के कार्यालय के केंद्रीय कार्यालय का जब ये हालत है, कर्मचारी यहाँ तक शिकायत करते हैं कि जब वहाँ जाइए तो कहते हैं जिसको वोट दिए थे आप जाके उससे शिकायत करो। आखिर पीएमओ कार्यालय से बड़ा हमारे लिए कौन कार्यालय हो सकता है?
इसलिए आगे से संगठन को ठीक करने के लिए कार्यकर्ताओं के काम हो सके, इसके लिए पीएमओ कार्यालय का सक्रिय होना, कार्यकर्ताओं के किसी काम का पत्र पर क्या हुआ यह उन्हें भी जानकारी देना आवश्यक है। इन सब का ये प्रभाव हुआ कि बहुत से कार्यकर्ता संतुष्ट नहीं थे, बहुत से कार्यकर्ताओं को काम में नहीं लगाया गया, क्योंकि हम लोगों की इच्छा थी कि माननीय प्रधानमंत्री जी काफ़ी अधिक वोटों से जीतें। सन चार में और उन्नीस में जितने वोटों से जीते थे उससे ज़्यादा जीते, परंतु संगठन की इस कमजोरी के कारण हम जो है उन वोट का प्रतिशत नहीं प्राप्त कर सके।
जो भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं उन्होंने तो कह दिया कि मुझे आरएसएस की ज़रूरत ही नहीं है।
क्योंकि ये बहुत ऊंचे लोगों की बात है और उन्होंने, जहाँ तक मुझे भी पता है कि उन्होंने इनकार किया कि शायद मैंने ऐसा नहीं कहा था, इसलिए मैं एक छोटा सा कार्यकर्ता होने के बाद उस पर कोई टिप्पणी नहीं कर पाऊँगा।
संघ प्रमुख आदरणीय भागवत जी जब मणिपुर जल रहा था तो नहीं बोले, और जब उत्तर प्रदेश में तमाम कांड हो रहे थे उन्नाव के, हाथरस के और बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में जो गैंग रेप हुआ, तो इन सब चीज़ों का संज्ञान होते हुए भी नहीं बोले, लेकिन 2024 में क्यों उन्होंने बोला मणिपुर पर?
श्रीमन, सन 1943 से मैं संघ का स्वयंसेवक हूँ। इक्यानवे सा, इक्यासी साल से ज़्यादा हो गया मुझे संघ का स्वयंसेवक बने। जहाँ तक मैं संघ को जानता हूँ, संघ अपनी बात सार्वजनिक रूप से नहीं कहता, लेकिन आप विश्वास रखिए, संघ अपने माध्यम से इन बातों को शासन तक जरूर पहुंचाता रहा होगा। और जब इन बातों को अनसुना किया गया तब उन्हें सार्वजनिक रूप से कहने की आवश्यकता पड़ी।
नहीं, मैं आपकी बात से सहमत हूँ, क्योंकि आ, वो रिजल्ट बता रहा है, जो बात आप बता रहे हो वो रिजल्ट बता रहा है। और सच बात है कि जब एकदम से असहमत हो गए तब उनको बोलना पड़ा। हमारे बीच हमारे आदरणीय के साथ बैठी हैं रहनुमा खानम। ये सरस्वती विद्या मंदिर बालिका इंटर कॉलेज की उप प्रधानाचार्य हैं। मैं इनसे जानना चाहूँगा कि जब देश के अंदर आज नफरत का माहौल दस वर्षों में फैलाया गया तो आप आरएसएस के विद्यालय में आप कैसा महसूस कर रही हैं?
नमस्कार, जैसा कि सर आपने पूछा कि आरएसएस का विद्यालय, उसमें एक मुस्लिम जो कि टीचर है उसको रखा जा गया है और उसके साथ कैसा व्यवहार किया जा रहा है, उसके उपलक्ष्य में मैं आपको बताना चाहती हूँ।
हाँ बताओ।
मेरे साथ जैसा कि ये विद्यालय एक ऐसा विद्यालय है जहाँ पे ना तो जात पात और ना ही धर्म के विषय में कुछ बोला जाता है। मैं एक मुस्लिम हूँ, एक टीचर हूँ, इसलिए मुझे यहाँ पे कोई भी असुविधा नज़र नहीं आती है, कोई भी छुआछूत नहीं नज़र आता है। लोग ऐसा व्यवहार करते हैं जैसे कि मैं उनके परिवार के एक सदस्य की तरह हूँ।
अरे वाह।
ऐसा ट्रीट करते हैं कि जैसे हम ईद भी मनाते हैं और हम होली भी मनाते हैं एक ही विद्यालय में, क्योंकि वो विद्यालय है। विद्यालय एक ऐसी जगह होती है जहाँ बच्चों को नफ़रत नहीं, बच्चों को इंसानियत सिखाया जाता है।
तो
तो हमारा विद्यालय सरस्वती विद्या मंदिर बालिका इंटर कॉलेज, जहाँ पर बच्चों को ना तो हिंदू और ना ही मुस्लिम के विषय में बताया जाता है, बच्चों को सिर्फ ये बताया जाता है कि हम इंसान कैसे हैं, हमारा जीवन कैसे व्यापन हो सकता है, हम कैसे अपने अर्थव्यवस्था को मजबूत कर सकते हैं। जो कि सर ने ये पूछा है कि हम मुस्लिम हैं और हम यहाँ पर कोई बुरा व्यवहार तो नहीं होता है, तो मैं आपसे दो लाइन में ही कहना चाहूँगी कि नहीं, बिल्कुल नहीं। मेरे साथ ऐसा व्यवहार होता है जैसे लगता ही नहीं है कि ये हम आरएसएस का विद्यालय है।
तो क्या आपके घर का सेवई आपके विद्यालय के अध्यापिकाओं ने खाया?
जी सर, बिल्कुल। हमारे घर का सेवई हमारे विद्यालय के अध्यापिकाओं ने भी खाया और उनके घर का जो होली का गुजिया था वो हमने भी खाया।
अरे वाह,
साथ में हमने होली मनाई और साथ में हमने ईद भी मनाई।
अरे वाह, यही तो भारत देखना चाहता है।
जी सर।
लेकिन दस सालों में अगर काश यह दिख गया होता हैं तो आज आ, देश का कुछ रौनक अलग होता।
यस सर।
हमें बहुत अच्छा लगा आपका विचार सुन करके और अपने आदरणीय का विचार सुन करके, और हमको भी ये सानिध्य मिला है कि हम आदरणीय डॉक्टर बैजनाथ जी प्रसाद जी के साथ मैं 1980 में ये भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार थे तो मैं शोषित समाज दल से प्रत्याशी था।
जी सर।
हम दोनों लोग साथ ही लड़े थे। उस समय के सारे लोग आज दिवंगत हो गए, हम ही दो लोग बचे भी हैं। धन्यवाद, बहुत अच्छा लगा।
धन्यवाद सर।
अच्छा लगे तो हमारे इस वीडियो को आप शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। इन्हीं चंद बातों के साथ अपनी वाणी को विराम देता हूँ। धन्यवाद।